अस्सलाम वालेकुम, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। इस तरह के sentences हम डेली यूज़ में अक्सर बोलते भी हैं और सुनते भी हैं, तो अब आज से आप English में इसको बोलना शुरू कीजिए। किस तरह के sentences, जैसे कि कैसे कहूँ कि मैं फेल हो गया हूँ, कैसे कहूँ उसे भुगतना पड़ेगा, कैसे कहूँ कि अनवर ने मेरी किताब चुराई है। इस तरह के sentences जिसके अंदर हम कैसे कहूँ के then उसके बाद जो भी सेंटेंस होगा वो बनाएंगे। तो इस सेंटेंस को बनाने के लिए क्या structure use होगा तो चलें देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल देखें जो हमारा फ्रेज आएगा कैसे कहूँ के लिए, how do I say that, how do I say that, ठीक है। Then उसके बाद जो सेंटेंस होगा वो आ जाएगा। So let's use it in sentences. कैसे कहूँ कि मैं फेल हो गया हूँ, कैसे कहूँ या how do I say that आ जाएगा। मैं फेल हो गया हूँ यानी एक जो है एक्शन मुकम्मल हो चुका है, यानी ये क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट का टेंस है, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, सब्जेक्ट के बाद have has, then उसके बाद क्या होता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। तो फेल होना, फेल के लिए फेल ही यूज होता है। तो how do I say that I have failed, how do I say that I have failed. Next sentence is कैसे कहूँ कि वो गलत कह रहा है, कैसे कहूँ कि वो गलत कह रहा है, कैसे कहूँ के लिए आ जाएगा how do I say that, वो गलत कह रहा है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस का टेंस है, है ना, और ही है, ही के साथ तो इज लगेगा, तो बनेगा how do I say that he is saying wrong, how do I say that he is saying wrong. तो he is means he is का ये कॉन्ट्रेक्शन है, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस is कैसे कहूँ उसे भुगतना पड़ेगा, कैसे कहूँ उसे भुगतना पड़ेगा यानी इसकी कीमत उसे चुकानी पड़ेगी, इस तरह का सेंस है। और पड़ेगी इसके लिए हम यूज़ करते हैं एक फ्रेज will have to का यूज़ करते हैं, तो बनेगा how do I say that he will have to pay the price. Okay, how do I say that he will have to pay the price, कैसे कहूँ उसे भुगतना पड़ेगा यानी इसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा या इसकी प्राइस चुकाना पड़ेगी यानी कीमत चुकाना पड़ेगी, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि पैसे दे के कीमत चुकानी पड़े, मतलब आपने जो किया उसका अब आपको फल मिलेगा ज़रूर, ठीक है, इस तरह का सेंस है। नेक्स्ट सेंटेंस इज कैसे कहूँ कि वो जॉब हासिल नहीं कर सकती, कैसे कहूँ कि वो जॉब हासिल नहीं कर सकती, तो बनेगा how do I say that she can not get a job, how do I say that she can not get a job. तो यहाँ पे गेट यूज हुआ हासिल करने के लिए। सो I hope कि आपको ये वाला structure समझ में आया होगा। So this sentence is for you to translate. कैसे कहूँ कि अनवर ने मेरी किताब चुराई है, कैसे कहूँ कि अनवर ने मेरी किताब चुराई है। अब देखें गेट के यूजेस देखते हैं हम, ठीक है। वैसे तो गेट के जो है आठ यूजेस हैं, लेकिन हम जो इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं वो वो यूजेस पढ़ेंगे जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं और बहुत कॉमन हैं, ठीक है। तो देखें ये चार यूजेस हम गेट के पढ़ने वाले हैं। चाय ठंडी हो गई है, आप अपनी ज़िंदगी में क्या हासिल करना चाहते हैं, ऊपर से मेरा मोबाइल ले आओ, वो मेरी बात नहीं समझ रहा, समझना, ले आना, हासिल करना या कोई चीज़ हो जाना। तो इसके लिए हम गेट का यूज़ करते हैं। चलें देखते हैं फर्स्ट यूज़। तो गेट का फर्स्ट यूज़ है, गेट को एज हम होना के सेंस में यूज़ कर सकते हैं, यानी बिकम की जगह आप यूज़ कर सकते हैं गेट होना, ठीक है। यहाँ पे जो गेट है क्योंकि एक वर्ब है तो उसकी फॉर्म्स भी होंगी, गेट सेकंड और थर्ड फॉर्म है इसकी गॉट और गॉट, ठीक है। गॉटन थर्ड फॉर्म होती है लेकिन जो है अब ज़्यादातर यूज़ होती है गॉट ही थर्ड फॉर्म यूज़ हो रही होती है, तो हम भी यहाँ पे गॉट को ही एज थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो इसका स्ट्रक्चर होगा होना के सेंस में, तो इसके बाद यानी गेट के बाद हम कोई एडजेक्टिव लगा रहे होंगे, यानी कोई आ, मोटा हो गया है, कोई दुबला हो गया है, कोई देर से, किसी को देर हो गई है, जो भी हम यहाँ पे इस तरह से बना रहे होंगे। किस तरह देखें, चाय ठंडी हो गई है, चाय ठंडी हो गई है तो ये है यानी ठंडा होने का अमल जो है हो चुका है। तो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जब दाखिल होती है चीज़ तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं गेट का। तो चाय ठंडी हो गई है, पहले गर्म थी, अब वो ठंडी हो गई है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट में टेंस में बनेगा, लेकिन गेट का इस्तेमाल होगा किस तरह देखें, the tea has got cold, the tea has got cold, चाय ठंडी हो गई है। नेक्स्ट सेंटेंस, सर्दियों में छः बजे अंधेरा हो जाता है। सर्दियों में छः बजे अंधेरा हो जाता है यानी उजाले से अंधेरा हो जाता है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में वो छः बजे दाखिल हो जाता है, तो बनेगा इट गेट्स डार्क, ठीक है। इट गेट्स डार्क, यहाँ पे गॉट के बाद भी कोल्ड लगा था और गेट के बाद भी डार्क लगा है, और गॉट और गेट हमने एज जो टेंस के अकॉर्डिंग हमने यूज़ किया है, क्योंकि वो था प्रेजेंट परफेक्ट, उसमें थर्ड फॉर्म चाहिए थी इसलिए हैज़ के बाद गॉट लगाया। यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए थी और इट के साथ तो ई एस और एस का इजाफा होता है गेट में, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। इट गेट्स डार्क यानी अंधेरा हो जाता है, यहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं था तो इट का सहारा लिया। It gets dark at six, छः बजे इन द विंटर, सर्दियों में, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस इज हम परेशान हो गए, हम परेशान हो गए यानी पहले परेशान नहीं थे, सही थे, नॉर्मल हालत में थे, उससे हम किस में दाखिल हुए, परेशानी में। तो गॉट यानी एक स्टेट हमारी चेंज हुई, we got worried, we got worried, हम परेशान हो गए। नेक्स्ट सेंटेंस, तैयार हो जाओ, तैयार हो जाओ यानी अभी आप तैयार नहीं है और आप किसी को बोल रहे हैं भाई, यानी कि वो तैयार नहीं है सामने वाला और आप उसको बोल रहे हैं तैयार हो जाओ, तो बनेगा get ready, get ready. Next sentence, उसकी शादी हो रही है, उसकी शादी हो रही है, पहले शादी नहीं थी लेकिन अब हो रही है, तो बनेगा she is getting married, she is getting married, उसकी शादी हो रही है, ठीक है। आई होप कि आपको गेट का होने का सेंस में यूज समझ में आ गया होगा। So this sentence is for you to translate. आपको देर हो गई है, आपको देर हो गई है, सेंटेंस को बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। हम जब तक इसके नेक्स्ट यूज़ की तरफ बढ़ते हैं जो कि है गेट अचीव या रिसीव, किसी चीज़ का मिलना आपको या तो उसको हासिल करना, ठीक है, दोनों के लिए हम यूज़ कर सकते हैं गेट का।
तो यहाँ पे देखें, क्या आपको मेरा पैगाम मिला? क्या आपको मेरा पैगाम मिला? यानी कि आपको कोई चीज़ मिली। तो यहाँ पे बोलेंगे did you get my message, did you get my message. Next sentence, आप अपनी ज़िंदगी में क्या हासिल करना चाहते हो? तो हासिल करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो बनेगा what do you want to get in your life. आप बोल सकते हैं, वहाँ पे आप बोल सकते थे did you receive my message. यहाँ पे आप बोल सकते थे what do you want to achieve in your life. ठीक है, सो आप Get का यूज़ कर सकते हैं दोनों जगह पर। सो आई होप आपको ये वाला यूज़ समझ में आ गया होगा। So this sentence is for you to translate. आपने अब तक कितनी ट्रॉफीज़ हासिल की? आपने अब तक कितनी ट्रॉफीज़ हासिल की? नेक्स्ट हमारा जो इसके मीनिंग है वो है Get, यानी ब्रिंग या फेच, यानी ले आना, लाना कोई चीज़। ठीक है, तो यहाँ पे देखें मार्केट से मेरे लिए एक ड्रेस ले आना, मार्केट से मेरे लिए एक ड्रेस ले आना, तो आप ब्रिंग या फेच की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। Get a dress for me from the market. Get a dress यानी ले आना एक ड्रेस फॉर मी मेरे लिए, for from the market, market से। नेक्स्ट सेंटेंस, ऊपर से मेरा मोबाइल ले आओ, ऊपर से मेरा मोबाइल ले आओ, तो बनेगा get my mobile from upstairs, get my mobile from upstairs. ठीक है, ऊपर से यानी अपस्टेयर्स, तो जाहिर सी बात है सीढ़ियों के ऊपर ही जाएंगे तो उसको हम अपस्टेयर्स ही बोलते हैं। ठीक है, आई होप आपको Get का यूज़ ये वाला समझ में आया होगा, लाना। So this sentence is for you to translate. मुझे एक मोबाइल ले दो, मुझे एक मोबाइल ले दो यानी ला दो या मुझे दिलवा दो। ठीक है, दिलवाने के सेंस में भी हम Get का यूज़ करते हैं। सिंपल सेंटेंस है, इसको बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। हम इसके नेक्स्ट और लास्ट यूज़ पे बढ़ते हैं, यानी इस वीडियो का, तो बनेगा Get यानी समझना, अंडरस्टैंड की जगह हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे मुझे गलत मत समझना, मुझे गलत मत समझना, तो बनेगा don't get me wrong, don't get me wrong. आप बोल सकते हैं यहाँ पे डोंट अंडरस्टैंड मी रॉन्ग, या यहाँ पे आप ये अच्छा लग रहा है कि डोंट गेट मी रॉन्ग। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस, मैं समझ गई, मैं समझ गई तो बनेगा I got it, I understood it की जगह आप बोल सकते हैं आई गॉट इट. सिंपल सा, यूजफुल सा। ठीक है, आई होप कि आपको Get का ये वाला यूज़ भी समझ में आ गया होगा। So this sentence is for you to translate. मैं समझ रही हूँ जो तुम कहना चाह रहे हो, मैं समझ रही हूँ जो तुम कहना चाह रहे हो। आर यू विलिंग टू का भी यूज़ कर सकते हैं, आर यू ट्राइंग टू का भी यूज़ कर सकते हैं, जो आप चाहें, या वांट टू का यूज़ कर सकते हैं, जो चाहें आप यूज़ कर सकते हैं। बस ये कि कोई भी आप कोई चीज़ कर, कहने की कोशिश कर रहे हैं और सामने वाला समझ जाए, यानी मैं समझ गई कि वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है या वो क्या कहना चाह रहा है। इस सेंटेंस को बनाकर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो समझ में आई कि नहीं आई। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि चैनल की भी ग्रोथ हो, उनकी भी हो। Thank you so much.